मुद्रा आपूर्ती के संदर्में संकिर्ण मुद्रा में डाक घर बचत बैंग की बचत जमाय शामिल होती है धन आपूर्ती धन की मांग की तरह एक stock variable है किसी विशेश नियत समय पर जनता के बीच परी संचरित धन की कुल मात्रा को धन आपूर्ती कहा जाता है RBI धन आपूर्ती के चार वैकल्पिक उपायों के आकरे प्रकासीत करता है M1, M2, M3 और M4 M1 में CU प्लस DD आता है M2 में M1 प्लस डाक घर बचत बैंकों में बचत जमा M3 में M1 प्लस वानिजिक बैंकों की सुद्ध सावधी जमाय M4 में M3 प्लस डाक घर बचत संगठनों की कुल जमाय राश्ट्रिय बचत प्रमान पत्र को छोड़ कर CU का अर्थ होता है जनता द्वारा धारित मुद्रा यानि नोट्स और सिक्के DD होता है वानिजिक बैंकों द्वारा धारित सुद्ध मांग जमाय M1 और M2 को संकुचित धन के रूप में जाना जाता है M3 और M4 को व्यापक धन के रूप में जाना जाता है यह असरिनी व्यवस्था तरलता के घरते करम में होती है यानि M1 सबसे अधिक तरल और आसान है जबकि M4 सबसे कम तरल है M3 धन आपूर्ती का सरवादिक प्रयुक्त माध्यम है और इसे समग्र मौद्रिक संसाधनों के रूप में भी जाना जाता है भारत प्रतिभूती मुद्रन तथा मुद्रा निर्मान निगम लिमिटेड के बारे में यह आर्थिक मामलो के विभाग के अंतरगत एक सार्जनिक छेत्र का उपकरण है भारत प्रतिभूती मुद्रन निर्मान निगम लिमिटेड आर्थिक कार्य विभाग के तहद आने वाला एक मात्र लोक उद्यम है इसे वित मंत्राले के तहद पहले काम कर रही नव इकाई के निगमी करन के बाद गठिद किया गया था इस कमपनी को 2006 में कमपनी अधिनियम अनिशाचपन के तहद निगमी किया गया था यह सुरक्षा पत्र सिक्का की टकसाली मुद्रा और बैंक नोटों की छपाई गैर नियाई के स्टांप पेपर डांक टिकट यात्रा आधि का निर्मान का कारे करती है और कमपनी जो है वो आपूर्ती करती है ये कमपनी जो है वो आपूर्ती करती है आर बी आई को मुद्रा या बैंक नोट और शिक्का की फिर विभिन राज सरकार को गैर नियाईक एस्टांप पत्रों की फिर पोस्टल एस्टरेशनरी और प्राक विभाग के टिकटों की, फिर विदेश मंत्राले को पासपोर्ट, वीजा, स्टिकर और अन्य यात्रा दस्तेविजों की, फिर अन्य उत्पादों में असमारक सिक्के MICR और गैर MICR चेक आदी की भी करती है। इसलामिक बैंकिंग के बारे में, इसलामिक बैंकिंग के अंतरगत रिनो और जमाओ पर कोई ब्याज नहीं लगता है। जमा करता जिस बैंक में अपनी जमाए रखता है, उसको होने वाले नुकसान यलाभ में वहसा भागी होता है। इसलामिक बैंकिंग, इसलामि से धांद के अनुसार लागू की गई बैंकिंग ब्यवस्ता है। इसलामि कानून में रिन और जमाद दोनों पर ब्याज की मना ही है। इसके लिए यह तर्क दिया गया है कि पैशा कोई वस्तु नहीं है और लाभ वस्तुओं और शेवाओं पर अरजित किया जाना चाहिए, पैसे के नियंदरन पर नहीं, परन्तु पुन्जी को उत्पादन का एक कारक माना जाता है जिसे पुरस्कृत होना चाहिए, हलांकि इस्लामी बैंकिंग पुन्जी के मालिकों को मुनाफे में एक हिस्से पानी की अनुमती देती है कि जो वापसी का भुगतान नहीं किया जा सकता। लेकिन बैंकों को जमा पर नगत या वस्तु के रूप में पुरसकार या पूनष जैसी प्रोत्साहन देने की अनुमती है। वापसी कानुनों के अनुकुल उत्पादों को भारत की गैर बैंकिंग वितिये कमपनियों में सहकारी समीतिया और चिट फंड हो सकते हैं। ये केंद्रिये बैंक द्वारा वीन्यमित नहीं है। यह है कि बैंकों वितिये संस्थाओं आधी के लिए अपने नीधियन हेतु उधार लेने की कीमत में ब्रिधी। इसके कारण निमेश निम्न हो जाता है। गैर बैंकिंग वितिये कमपनियों के बारे में। गैर बैंकिंग यानि गैर बैंकिंग वितिये कमपनिय इन बी एपसी इसको कहा जाता है। ये मांग जमाईस विकार नहीं कर सकती है। भारतिये रिजर बैंक इन में जमा रासी की वापसी की गारांटी नहीं देता है। गैर बैंकिंग वितिये कमपनिय यानि एन बी एपसी कमपनिय अधिनियम अनिशाचपपन के तहत पंजेकृत कमपनिय होती है। गैर बैंकिंग वितिये कमपनिय यानि एन बी एपसी रिन देती है तथा निवेस करती है। और इसके लिए उनकी गतिविधिया बैंकों की तरह होती है। लेकिन इसमें कुछ अंतर भी है। जैसे एन बी एपसी मांग जमा को स्विकार नहीं कर सकती। एन बी एपसी भुगतान और निप्टान प्रणाली का हिस्सा नहीं होती और स्वयाम के नाम आहरित चेक जारी नहीं कर सकती। निछेप भीमा और प्रत्य गारंटी निगम की जमा भीमा सुविधा बैंकों के मामले में सेविपरीत एन बी एपसी के जमा करताओं के लिए उपलब्द नहीं है। और बातों के साथ साथ दिशा निर्देश, आय मन्याता, परी समपत्ती वर्गी करण और एन पी एपसी पर लागू प्रावधान, बैलेंस सीट में प्रकटी करण, पुंजी प्रयाप्तता आधिक यावशकता को दर्शाता है। बैंकों के पुंजी गत जोखिम के निर्धारन की विधी क्या है तो पुंजी प्रयाप्तता अनुपात। C.A.R. याणी पुंजी प्रयाप्तता अनुपात अपनी जोखिम भारित संपत्तियों और वर्तमान देंदारियों के संबंध में बैंक की पुंजी का अनुपात है। इसका निर्णय केंद्रिये बैंक और बैंक नियामकों द्वारा वनिजीक बैंकों को अतिरिक्त लाव उठाने और प्रक्रिया में दिवालिया होने से रोकने के लिए किया जाता है। यह बेसल मानक पर अधारित है। C.A.R. बैंकों के रिन को परतिशत में परतर्शित करता है। भारत बिल पेमेंट सिस्टम, BBPS यह सभी बिलों के भुगतान के लिए एकल प्लेटफॉर्म है जो देश भर के सभी ग्रहकों को अंतर संचालनिये और आसान बिल भुगतान सेवा प्रदान करता है। जुलाई 2017 में देश की विभिन खुद्रा भुगतान प्रणालियों की नियंतरक संस्था भारतिये राष्ट्रिये भुगतान निगम N.P.C.I. को भारत बिल पेमेंट सिस्टम की केंद्रिये एकाई के रूप में कारी करने तथा BBPS को संचालित करने के लिए रिजर्बैंग की अंतिम मन्जूरी प्राप्त हो गई भारत बिल पेमेंट सिस्टम रिजर्ब बाएंगे की संकल्पना पर आधारित और भारतिये राष्ट्रिये भुगतान निगम द्वारा संचालित विवस्ता है यह सभी बिलो के भुगतान के लिए एकल प्लेटफर्म है जो देश भर के सभी ग्राहकों को अंतर संचालनिये और आसान बिल भुगतान सेवा प्रदान करता है BBPS देश भर में ग्राहकों को किसी भी समय कहीं भी बिल भुगतान की सुविधा प्रदान करने वाले एकल प्लेटफॉर्म के साथ देश में बिल भुगतान प्रणाली के संचालन के लिए एक अस्तरिय सनरचना के रूप में कारे करता है भारत बिल पेमेंट सिस्टम BBPS के संचालन के लिए भारतिय रिजर्ब बैंक नोडल एजन्सी नहीं है एसमर्फिंग ये सब्द जो है एसमर्फिंग ये मोनी लॉंडरी से संबंदित है जब स्वामित्य की पहचान सिपाने के लिए कोई भाएंक खाते में कम मात्रा में पैसा जमा किये जाते हैं तो इसे एसमर्फिंग यानि एस्ट्रक्चरिंग भी कहा जाता है इस पत्तति का उपयोग व्यापक रूप से काले धन को वैध बनाना यानि मोनी लॉंडरी में किया जाता है इसे करने वाले व्यक्ति के लिए इसमर्फर या धन खचर्प सब्द का परयोग किया जाता है बैंक दर में ब्रीधी क्या दर्शाती है केंद्रिये बैंक महंगी मुद्रा निती का पालन कर रहा है मौद्रिक निती केंद्रिये बैंक द्वारा और्थ विवस्ता में धन आपूर्थी को नियंत्रित करने के लिए बनाई गई निती है और इस प्रकार यह मुद्राइस्विती और अपस्विती दोनों से निपटती है यह मुल्य स्थिर्था को बनाए रखने और उच्च आर्थिक वरीधी प्राप्त करने में मदद करती है मुद्राइस्विती से सामना करने के लिए RBI ने मुद्राइस्विती को कम करती है करने के लिए RBI मुद्रा आपूर्थी को कम करती है और अपसपिती के सामना करने के लिए RBI मुद्रा आपूर्थी को बढ़ा देती है जब केंद्रिये बैंक मौद्रिक निती को सक्त करते हैं तो इसे dear money policy कहा जाता है यह स्थिति नियंद्रित मनी सप्लाई के परिणाम सरूप हो सकती है जिससे आपूर्थी और मांग के कारण ब्याजदरे बढ़ जाती है डियर मनी की अवधी के दोरान कारोबार में पूंजी जूटाने में कठीनता हो सकती है जो व्रीधी को कमभीर रूप से कम कर देता है क्योंकि यह प्रद्योगी की और अन्य पूंजी में निवेश करने के लिए बहुत महागा हो जाता है त्वरित सुधारात्मक कारेवाई के बारे में त्वरित सुधारात्मक कारेवाई PCA यह बैंकों के सुचारू कारे सुनिश्चित करने के लिए RBI द्वारा उठाये गए उपायों की एक स्रिंखला है और यह सहकारी बैंकों तथा गैर वीतिये कमपनियों परलागू नहीं होता है त्वरित सुधारात्मक कारेवाई बैंकों के सुचारू कारे सुनिशित करने हे तु आरबी आई द्वरा उठाए गए उपायों की एक स्रिंखला है यह उपाय आरबी आई के द्वरा तब लिया जाता है जब बैंक जोखिम भारित अस्तियों की तुल्ला में पूंज गुनवत्ता तथा लाव प्रतता पर नजर रखता है यदि यह औस अंतोष जनक पाया जाता है तो आरबी आई बैंकों द्वरा वरतमान रिन वा लाभांस वितनम पर प्रतिबंध लगाता है पी सीय की रूप रेखा केवल वानेजिक बैंकों पर लागू होती है तथा इस जिसके उधारन है राजकोस बिल, जमा प्रवान पत्र और वानेजिक प्रवान पत्र वितिय बाजार में दो घटक होते हैं मुद्रा बाजार और पूंजी बाजार में अलपावधिक रिन सामिल होते हैं जिसकी समयावधी एक दिन से ले करके अधिक्तम एक वर्स तक होता ह राजकोस बिल, ब्यापारिक बिल रिपोर्ट, वनिजिक पत्र और जमा प्रमान पत्र अलपावधी रिन उपकरण के उदारन है पुझी बाजार, मध्यम और दिर्गकालिक प्रती भूतियों जैसे एक्विटी सेयर और डिबेंचरों के ब्यबार से संबन्दित होता है जमा प्रमान पत्र एक बैंक या अन्य योग्य वीतिय संस्थान में जमा धन्रासी के बिरुद्ध गैर भौतिक रूप में जारी एक विक्रय योग्य मुद्रा बाजार उपकरण है ये अलपकालिक संसाधनों को बढ़ाने के लिए जारी किया जाता है। राजकोष बिल या टी बिल ट्रेसरी बिल मुद्रा बाजार उपकरण है, जो भारत सरकार द्वारा अलपकालिक मुद्रा रिन उपकरण के रूप में जारी किया जाते हैं। और ये वर्तमान में तीन क्रम यानी एक आणविर दिन, 182 दिन और 384 दिन के लिए जारी किया जाता है। अतरिक्त उपकरण प्रदान करने में सक्षम बनाता है। मुदरा को दुरलव मुदरा के रूप में सरिनिवद होने के लिए विदेशी मुदरा बाजार में भी इसकी अत्यदिक तरलता होना अवश्क है। अमेरिकी डालर दुरलव मुदरा के सरोत्तम उधारण में से एक है। राजनितिक रूप से इस्थिर सरकार और उच्च सकल घरली उत्पाद वाले देश द्वारा जारी किया जाना दुरलभ मुद्रा के अन्य गुनों में से एक है। मुद्रा के अनुपात को मुद्रा जर्मा अनुपात कहा जाता है। बैंक लोगों द्वारा जमा कराये गए धनका कुछ इसा अपने पास आरक्षित रखते हैं और सेस्विभिन निवेस परियोजन में रीन के रूप में प्रदान कर देते हैं। आरक्षित जमा के दो प्रूप है। बैंक खाता धार को द्वारा नगदी के मांको पूरा करने के लिए आरक्षित धनका उप्योग करते हैं। आधार भूत मुद्रा का निर्वान करते हैं जनता में प्रचलित करेंसी नोट, वानेजिक बैंको के पास वाल्ट नगद, आरवी आई के पास निहित भारत सरकार की जमाराशी, और आरक्षित नकदी निधी अनुपात के अंतर्गत आरवी आई के पास बैंक जमाराई। देश के मौद्रिक प्राधिकरण की कुल देयता को उच्च सक्तिसाली मुद्रा या मौद्रिक आधार कहा जाता है। दूसरे सब्दों में यह बैंक आरक्षित जमा और जनता द्वारा धारित मुद्रा का योग है। आरवी आई कानूनी रूप से उस मुद्रा के लिए उत्तरदाई है जो इसने जारी की है और जिस पर दवा पेश किया गया है। वानेजिक बैंकों की जमा राशी के लिए आरवी आई पर दवा किया जा शकता है और इसलिए इसे भारतिये रिजर्बैंक की देता माना जाता है। उच्च सक्ति साली मुद्रा में जनता में प्रचलित मुद्रा या करेंसी नोट्स और सिक्के वानेजिक बैंकों की वर्ल्ट नगद आरवी आई में नहित भारत सरकार की जमा राशी और आरवी आई में नहित वानेजिक बैंकों की जमा राशी शामिल है। भारतिये रिजवर बैंक मुद्रा अपुर्ती के चार वेकल्पिक उपयोग M1, M2, M3 और M4 का डाटा प्रकासित करता है तो M1 जनता के पास मुद्रा सहीत बैंक प्रणाली की मांग जमा एवं RBI के पास अन्य जमा का योग है M1 M3 जो है M1 और बैंकों में सावधी जमा का योग है M3, M1 और बैंकों में सावधी जमा का योग है भारतिये रिजवर बैंक मुद्रा अपुर्ती के चार वेकल्पिक उपयोग जैसे की M1, M2, M3 और M4 पर डेटा प्रकासित करता रहा है हमेशा इन घटकों में अलग-अलग चलनीधियों के धन को सामिल किया जाता है M1 में क्या होता है जमता के पास जो मुद्रा है प्लस बैंक प्रणाली की मांग जमा प्लस आरवी आई के पास अन्य जमाओ का योग M2 में M1 प्लस डाक घर बचत बैंक की जमा बचत जमा M3 में M1 प्लस बैंक प्रणाली में समय जमा और M4 में M3 प्लस डाक घर बचत बैंक में कुल जमा और राश्ट्रिये बचत प्रमान पत्र को छोड़ कर M1 और M2 संकिर्ण मुद्रा के उपाए है M3 और M4 ब्यापक मुद्रा के उपाए है M3 मुद्रा पूर्धी का सबसे ब्यापक उपाय है इसे समाज का संकलित मौद्रिक समाधार संसाधन भी कहा जाता है Bजार के अतरिकत तरलता को निकानने के लिए कौन से उपाए अपनाया ज़ा सकता है बजार से अतरिक्त तरलता को निकालने के लिए कौन सा उपाया पाया जा सकता है। बजार से अतरिक्त तरलता को निकालने का उपाय है। किया जाता है। आरक्षित नकदी निधी अनुपाद कैस रिजर्ब रेशियो CRR यह बैंकों के कुल जम्हा का वह प्रतिशत है। जो उनको RBI के पास रखना जरूरी होता है। यह एक प्रकार की आकस्मिक निधी है और इस पर कोई व्याज नहीं अरजित किया जाता। CRR में ब्रिधी का और्थ है कि बैंक के पास उधार उद्देश से के लिए धन उपलग्द धन उतना कम हो जाएगा जिससे कि बैंक दोरा रिंद और कटवती की संभावना शिमित हो जाएगी। अब रिवर्स रिपोदर वह धर है जिस पर देश का केंदरिये बैंक। देश के वानिजिक बैंकों से धन उधार लेता है या मौद्रिक निती का साधन है जिसका उपयोग देश में मुद्रयापूर्थी को नियंतित करने के लिए किया जाता है। रिवर्स रिपोदर में ब्रिधी का मतलब है वानिजिक बैंक को आरवियाई के पास अपना धन जमा करने के लिए और अधिक प्रोचाहन मिलेगा जिससे बजार में मुद्रयापूर्थी में कमी आएगी। भारतिये रिज़र बैंक वानिजिक बैंकों को उनकी दैनिक आवशक्ता के पुर्ती हेतु रोकर बनाए रखने के लिए चलनीदी समायोजन सुविधा प्रदान करता है। बारतिय रिज़र बैंक द्वारा अनुसुषित वनेजीक बैंकों को छेतरिये ग्रामीन बैंकों छोड़ कर और प्राथमिक डिलर को चलनीधी समयोजन सुविदा यानी LAF प्रदान की गई है इसका उदेश है बैंकों को उनकिया शक्ता के अनुसार निधी उपलब्द कराना साथ ही उनके पास निरहित अतरिक्त अरासी को RBI के पास जमा करना इसके लावा RBI सरकारी प्रतिभूतियों के समपार्स्विक जमानत के बदले तदकाल रिन प्रदान करता है चलनिधी समायोजन सुविधा मुल रूप से एक दिन के लिए उपलब्द होती है RBI के साथ प्रतिभूति दर एवं तीथी पर पुनर भोगतान समझाता कर बैंक प्रतिभूतियों को बेंच कर और बकालिक जरूर्तों को फूरा करने हेतु भारती रिजर बैंक से धन उधार लेते है इस लेंदेन के लिए RBI द्वारा आरोपित दर को रेपो दर कहा जाता है इस प्रकार रेपो दर जो है वो संचालन प्रनाली में तरलता प्रदान करते हैं रिवर्स रेपो दर वह प्रक्रिया है रिवर्स रेपो जिस पर RBI बैंकों से प्रतिभूति के बदले में रिन लेता है इस पर RBI द्वाना दिया गया व्याज रिवर्स अरेपो दर कालाता है तो रिवर्स अरेपो संचालन प्रनाली से तरलता सोखता है नगत प्रबंधन बिल, कैस मनेजमेंट बिल, CMB नगत प्रबंधन बिल एक अलपकालिक उपकरन है जो भारत सरकार के नगत प्रबाह में और अस्थाई वी संचती को पूरा करने के लिए जारी किया जाता है नगत प्रबंधन बिल में ट्रेजरी बिल की समाने विशेष्टा निर्दिष्ट होती है परन्तु इसे एक कानवेर दिन से कौन परिपकता ओधी के लिए जारी किया जाता है अस्थाई जमा सुविधा अतिरिक्त कोस व्यापित बैंक के लिए एक सुविधा है जो इन बैंकों को कोई भी समपार्स्विक प्रदान किये बिना आरबी आई के पास अतिरिक्त रासी रखने की अनुमती देती है वी मुद्री करण जिससे बैंकों में नगदी जमा के कारण 4 ट्रिलियन का तरलता अधिसेस बढ़ा का अनुसरण कर आरबी आई ने इस उपकरण की सिफारी की थी सरकार द्वारा आरबी आई अधिनियम में संसोदन की मनजूरी देना अभी बाकी है इसलिए वर्तमान में HDF कर्यात्मक नहीं है और बैंकों की तरलता का प्रबंधन करने के लिए इसका लाब नहीं उठाया जा सकता वरिधी सिल आरक्षित नगद निधी अनुपात का उद्यस वी मुद्री करन के माध्यम पांस रुपया और एक हाजार मुल्य के बैंक नोटों की विधी मान्य मुद्रा के रूप में मनेता रद करके सिष्टम से तरलता में भारी ब्रिधी के एक हिसे को और शोशित करना था भारतिये रुपया का सबसे अस्पश्य रूप है वचन पत्र पूर्ण मुल्य मुद्रा वह मुद्रा जिसका एक वस्तु के रूप में उतना ही मुल्य है जितना की उस पर अंकित मुल्य है जैसे सोना का सिखा चांदी के सिखा उसको पूर्ण मुल्य मुद्रा कहा जाता है यानि उसका वस्तु के रूप में उतना ही मुल्य है जितना की उसका अंकित मुल्य है साख मुद्रा वह मुद्रा जिसका मुल्य मुद्रा के रूप में उस वस्तु के मुल्य से अधिक होता है जिससे वह बनी है निशुल के वम और सिमित कमोडिटी अथवा वस्तु के मुद्रा में परवर्थित होने से रोकने के लिए मुद्रा की मात्रा को सिमित किया जाता है प्रतिनिधी पूर्ण मुल्य मुद्रा इसका प्रयोग साधारंत मुद्रा नोट के रूप में होता है मुद्रा की तुलना में कमोडूलिटी के रूप में कम महतो का होता है इस प्रकार इसे साख मुद्रा बनाते हैं वचन पत्र वचन पत्र केंदरिये बैंक द्वारा जारी किया जाते हैं वरतमान में यह मुद्रा परिचालित मुद्रा का सबसे बड़ा हिच्जा है वचन पत् अर्थोपाई अग्रिम इन रीनों को समपार्षविक जमानत के साथ या बीना भी जारी किया जा सकता है। अर्थोपाई अग्रिम आर्वी अई द्वारा राजसरकार और केन सरकार की प्राप्ती और भुगतान के बीच किसी भी अंतर को संतुलित करने के लिए दी गई अल्पकालिक अग्रिम धनरासी है। अर्थोपाई अग्रिम यानि WA में दो प्रकार के होते हैं विशेश अर्थोपाई अग्रिम और समान्य अर्थोपाई अग्रिम। जब राज्य सरकारे संपार्शविक प्रतिभूतियों यानि को लेटरल सेकरूटी पर रिन लेती हैं तो इसे विशेश अर्थोपाई अग्रिम कहा जाता है। RBI 90 दिनों की अवदी के लिए सरकार को अर्थोपाई अग्रिम प्रदान करता है। इस प्रकार अर्थोपाई अग्रिम संपार्शविक प्रतिभूतियों पर और संपार्शविक प्रतिभूतियों के बिना भी जारी किया जा सकता है। भारतिये रिजवर बैंक द्वारा बाजार में तरलता को समायोजित करने के लिए सरकारी प्रतिवूतिया यानि गवर्मेंट सेक्रूटी जीशेक के विक्रय वक्रय को खुला बाजार परिचालन कहा जाता है। बाजार में धौन की भारी मांग होती है जबकि अन्य महीनों में लोग समानेता बैंक जमाया सरकारी प्रतिवूतियों में अपना पैसा संड़क्षित रखते हैं। दूसरी ओर जब आरबिय बाजार से सरकारी प्रतिवूति खरिचता है तो बाजार में मुद्रहापूर्ति शुरू करना चाहता है। लिक्विडिटी एडजेस्मेंट फैसिलिटी यानी चलनिदी समयोजन सुविधा बाजार में तरलता को समयोजित या इस्तिर करने के लिए भारतिये ज़र बैंक दारवा द्वारा तैयार किया गया मौद्रिक उपकरन या उपाय है। जिसको रिवर्श रेपो और रिवर्श रेपो अपरेशन एले एफ के दो प्रमुख घटक है। यह उपाए वनिजिक बैंकों की ततकाल आवशक्ताओं की इस्थिती में अपनी अतिरिक्त सरकारी प्रतिभूतियां बेज कर RBI से अतिरिक्त रिन लेने और बाजार में कम मांग होने पर RBI के पास अपने पैसे सुरक्षित रखने में मदद करता है इसलिए अपनाजार में मुद्रा की तरलता को इस्थिर करता है